आज के वीडियो में kechua ki sanrachna और केचुए की पूरी जानकारी डिटेल से समझाएंगे, जिन पर बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, पूछे जाते हैं। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले केचुए का vargikaran जान लेते हैं, यानी क्लासिफिकेशन ऑफ earthworm को समझ लेते हैं। तो संघ एनेलिडा, वर्ग ओलिगोकीटा, गण ओपिस्थोपोरा, वंश pheretima, जाति posthuma. इस तरह से इसका जंतु वैज्ञानिक नाम होगा pheretima posthuma. केचुए का जंतु वैज्ञानिक नाम क्या है? pheretima posthuma, क्योंकि वंश और जाति को मिला करके वैज्ञानिक कैरोलस लीनियस ने जंतु वैज्ञानिक नाम बनाए थे। तो इस तरह से pheretima posthuma हो जाएगा।
तो केचुए का शरीर लंबा, बेलनाकार, मटमैले रंग का होता है। जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, इसका शरीर लंबा होता है, बेलनाकार गोल गोल सा होता है और रंग कैसा होता है तो मटमैले रंग का होता है। मटमैले का मतलब है कि इसकी त्वचा भूरी होती है। यदि पूछा जाए कि त्वचा का रंग भूरा क्यों होता है तो बताएंगे पोरफायरिन नामक रंगा पदार्थ के कारण अथवा पोरफायरिन नामक पिगमेंट के कारण केचुए की जो स्किन होती है, इसकी त्वचा होती है, वो भूरी सी होती है, भूरे रंग की होती है। शरीर के प्रथम खंड को पेरिस्टोमियम कहा जाता है। शरीर का जो पहला अग्र खंड होता है, आगे का पहला वाला खंड, उसको क्या कहते हैं? पेरिस्टोमियम कहा जाता है। और इसी प्रथम खंड में मुख होता है, तो मुखाग्र को प्रोस्टोमियम कहा जाता है। जो मुखाग्र होता है उसे प्रोस्टोमियम कहा जाता है और पहले खंड को पेरिस्टोमियम कहा जाता है। केचुए में क्लाइटेलम चौदहवें, पंद्रहवें व सोलहवें खंडों में पाया जाता है। जो क्लाइटेलम होता है किन खंडों में पाया जाता है? तो चौदहवें, पंद्रहवें व सोलहवें खंडों में क्लाइटेलम पाया जाता है। मतलब केचुए के शरीर का चौदहवां, पंद्रहवां और सोलहवां खंड मिलकर एक चौड़ी पट्टी जैसी संरचना बनाता है और उसी पट्टी जैसी संरचना को क्लाइटेलम कहा जाता है, क्लाइटेलम। और यह जनन काल में कोकून का निर्माण करता है, यानी it forms cocoon during breeding season. जनन काल में कोकून बनाता है। केचुए में सीटी प्रचलन अंग के रूप में होते हैं, यानी इसमें गमन सीटी के द्वारा होता है। ये सीटी किसके बने होते हैं अगर पूछा जाए तो सीटी काइटिन के बने होते हैं, काइटिन के। केचुए में उत्सर्जन नेफ्रीडिया के द्वारा होता है, मतलब केचुए में जो उत्सर्जी अंग है वो नेफ्रीडिया होता है। अगर पूछा जाए उत्सर्जी अंग क्या होता है तो नेफ्रीडिया होता है, जिन्हें वृक्क नलिकाएं भी कहा जाता है, वृक्क नलिकाएं। और आपको बता दें कि केचुए मल के साथ नाइट्रोजन युक्त उत्सर्जी पदार्थ निकालते हैं। जब मल निकालते हैं तो मल के साथ में नाइट्रोजन युक्त उत्सर्जी पदार्थ निकालते हैं और यह नाइट्रोजनी उत्सर्जी पदार्थ मिट्टी में मिल जाता है, जिससे मिट्टी की उर्वरा शक्ति जो होती है वो बढ़ जाती है। इसीलिए केचुए को किसानों का मित्र कहा जाता है। कभी-कभी ये छोटे क्लासों में क्वेश्चन आ जाता है कि केचुए को किसानों का मित्र क्यों कहा जाता है, स्पष्ट कीजिए, तो यही लिख देंगे। और O2 रहित वातावरण में केचुआ 6 से 30 घंटे तक जीवित रह सकता है। अर्थात कहने का मतलब ये है कि 6 से 30 घंटों तक केचुए को अगर ऑक्सीजन ना मिले तो भी जीवित रह सकता है। पूछा जाए कि बिना ऑक्सीजन 6 से 30 घंटों तक क्यों जीवित रह सकता है, अगर क्यों पूछा जाए तो बताएंगे क्योंकि इसमें अवायवीय श्वसन की भी कुछ क्षमता होती है। मतलब earthworm में एन एरोबिक रेस्पिरेशन की थोड़ी सी पावर होती है, इसीलिए। और केचुए में हीमोग्लोबिन रुधिर प्लाज्मा में घुला रहता है। जो हीमोग्लोबिन है वो रुधिर प्लाज्मा या ब्लड प्लाज्मा में मिला हुआ होता है, घुला हुआ होता है। मैंने रक्त अथवा ब्लड अथवा रुधिर वाले वीडियो में आपको बताया था कि जो मनुष्य होता है, जो ह्यूमन है, मनुष्य के खून अथवा रुधिर की आरबीसी वाली जो कोशिकाएं होती हैं, आरबीसी कोशिकाओं में हीमोग्लोबिन पाया जाता है जो ऑक्सीजन का परिवहन करता है। लेकिन जो केचुआ होता है, जो earthworm होता है, earthworm में जो हीमोग्लोबिन है ये प्लाज्मा में घुला रहता है, प्लाज्मा में। और केचुआ द्विलिंगी जंतु है, यानी एक ही शरीर में नर जनन अंग और उसी शरीर में मादा जनन अंग पाए जाते हैं। कहने का मतलब ये है कि जब नर और मादा जननांग एक ही जीव शरीर में हो तो उसे ही द्विलिंगी कहा जाता है। तो दोनों एक ही शरीर में पाए जाते हैं, लेकिन लैंगिक जनन के लिए अलग-अलग दो केचुओं की आवश्यकता होती है, अलग-अलग शरीरों की आवश्यकता होती है। तो केचुए के शरीर के चौदहवें खंड पर मादा जनन छिद्र होता है। जो शरीर का चौदहवां खंड है उस चौदहवें खंड में मादा जनन छिद्र यानी फीमेल जेनिटल पोर होता है तथा अठारहवें खंड में नर जनन छिद्र होता है यानी मेल जेनिटल पोर होता है। केचुए के शरीर पर उपस्थित खंड मेटामियर कहलाते हैं। जो केचुए के शरीर पर बहुत सारे खंड पाए जाते हैं, छल्ले पाए जाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? मेटामियर कहा जाता है। ध्यान रखेंगे हर एक पॉइंट को, क्या कहते हैं? मेटामियर कहते हैं। और यह विखंडन मेटामेरिक विखंडन कहलाता है, यानी जो मेटामियर पाए जाते हैं, इनका जो बिखराव होता है, खंड होते हैं, उन्हें मेटामेरिक विखंडन कहा जाता है। उत्सर्जन की दृष्टि से जो केचुआ है जलीय आवास में अमोनोटेलिक एवं स्थलीय आवास में यूरियोटेलिक होता है। अमोनोटेलिक उन्हें कहा जाता है जो मूत्र के साथ अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं और यूरियोटेलिक उन्हें कहा जाता है जो मूत्र के साथ यूरिया का उत्सर्जन करते हैं। तो जो उत्सर्जन की दृष्टि से अगर केचुए को देखा जाए तो जलीय आवास अगर है तो जलीय आवास में अमोनोटेलिक होते हैं एवं अगर स्थलीय आवास है तो स्थलीय आवास में यूरियोटेलिक होते हैं। केचुए का मुख्य प्रमुख उत्सर्जी पदार्थ यूरिया होता है। अगर मुख्य प्रमुख उत्सर्जी पदार्थ के रूप में देखा जाए तो यूरिया होता है। केचुए में कोकून निर्माण होता है, अभी मैंने आपको बताया था। और केचुए की देह गुहा साइजोसीलिक होती है, साइजोसीलिक देह गुहा पाई जाती है। इनमें क्लोरेगोगन कोशिकाएं पाई जाती हैं, क्लोरेगोगन कोशिकाएं पाई जाती हैं जो कशेरुकियों के जिगर के समरूप होती हैं और शुक्राणुओं अथवा स्पर्म का परिपक्वन अंडाणुओं से पहले हो जाता है। जो इसमें स्पर्म है वो पहले परिपक्व हो जाते हैं और अंडाणु यानी ओवम बाद में परिपक्व होते हैं। स्पर्म पहले परिपक्व होते हैं, पहले मैच्योर हो जाते हैं, जबकि जो अंडाणु होते हैं वो बाद में परिपक्व होते हैं अथवा बाद में मैच्योर हो जाते हैं। इसीलिए कहा गया कि शुक्राणुओं का परिपक्वन अंडाणुओं से पहले हो जाता है। कहने का मतलब ये है कि केचुए में पुंपूर्वता अथवा प्रोटेंड्राई पाई जाती है। तो केचुए के जीवन चक्र में लार्वा प्रावस्था और कायांतरण नहीं होता है, यानी अगर इसकी लाइफ साइकिल की बात की जाए तो इसमें लार्वा प्रावस्था और कायांतरण नहीं पाया जाता है। यह द्विलिंगी जंतु होता है, अभी मैंने बताया था बाइसेक्सुअल एनिमल होता है। और केचुए में पार्श्वीय हृदयों की संख्या आठ होती है, अर्थात केचुए के सातवें, नवें, बारहवें और तेरहवें खंडों में चार जोड़े दिल पाए जाते हैं अथवा चार जोड़े हृदय पाए जाते हैं। इस प्रकार से कुल आठ हृदय पाए जाते हैं। कौन-कौन से खंडों में हैं? तो सातवें खंड में, नौवें खंड में, बारहवें और तेरहवें खंड में चार जोड़े दिल हैं। इस प्रकार से आठ दिल पाए जाते हैं। एट हार्ट केचुए में पाए जाते हैं। केचुए में शुक्रग्राहिका अथवा स्पर्मेटिका पाँच छः, छः सात, सात आठ और आठ नौ खंडों में पाई जाती हैं। कहने का मतलब है पाँच छः, छः सात, सात आठ और आठ नौ खंडों में शुक्रग्राहिका पाई जाती है। केचुए में संवेदी, प्रेरक तथा समायोजन न्यूरॉन्स पाए जाते हैं। कौन कौन से? संवेदी, प्रेरक और समायोजन न्यूरॉन्स होते हैं। केचुए के शरीर में 100 से 120 तक खंड पाए जाते हैं। अगर खंडों की बात की जाए, सेगमेंट की बात की जाए तो 100 से 120 तक खंड पाए जाते हैं। के एन बहल ने, के एन बहल ने भारतीय केचुए का विस्तार से अध्ययन किया था और मेगास्कोलैक्स सबसे बड़ा भारतीय केचुआ है। के एन बहल ने भारतीय केचुए का विस्तार से अध्ययन किया। अगर प्रश्न पूछा जाए किसने अध्ययन किया था, और मेगास्कोलैक्स जो है ये सबसे बड़ा भारतीय केचुआ है। आशा है आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो, समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching my video.